डियर स्टूडेंट्स, आज हम राजस्थान के अपवाह तंत्र के बारे में अध्ययन करेंगे। यह आपकी फर्स्ट यूनिट का टॉपिक है, बहुत ही महत्वपूर्ण टॉपिक है। परीक्षा में इस टॉपिक पर निबंधात्मक प्रश्न पूछे जाते हैं और साथ ही मानचित्र में भरने के लिए भी प्रश्न आते हैं। सबसे पहले हम बात करेंगे अपवाह तंत्र होता क्या है। अपवाह तंत्र किसी भी प्रदेश में मुख्य नदियों और उसके सहायक नदियों के उत्पत्ति एवं विकास से संबंधित होता है। किसी भी प्रदेश में अपवाह तंत्र की उत्पत्ति और विकास को उस प्रदेश की जलवायु, उच्चावच, समय और चट्टानों की संरचना प्रमुख रूप से प्रभावित करती हैं। जब हम राजस्थान के अपवाह तंत्र की बात करते हैं तो राजस्थान के अपवाह तंत्र को हम तीन भागों में बांटकर अध्ययन कर सकते हैं। पहला है आंतरिक अपवाह तंत्र, दूसरा है अरब सागरीय अपवाह तंत्र और तीसरा है बंगाल की खाड़ी का अपवाह तंत्र। सामान्य रूप से हम देखें तो राजस्थान के अपवाह तंत्र में बहुत सारी विविधताएँ देखने को मिलती हैं। यहाँ की अधिकांश नदियाँ <clears throat> बरसाती हैं और वर्षा के पानी पर निर्भर हैं। चंबल एकमात्र नित्यवाही नदी के अंतर्गत आती है। राजस्थान का अधिकांश अपवाह तंत्र आंतरिक अपवाह प्रणाली के अंतर्गत आता है। राजस्थान का लगभग 60% भूभाग आंतरिक अपवाह तंत्र से संबंधित है। अरावली पर्वतमाला राजस्थान में प्रमुख जल विभाजक का कार्य करती है। जल विभाजक से तात्पर्य है किसी भी प्रदेश में स्थित वह उच्च भूभाग जो उस प्रदेश में अपवाह तंत्र की दिशा को निर्धारित करता है, उसे हम जल विभाजक कहते हैं। तो राजस्थान में अरावली पर्वतमाला जो कि दक्षिण पश्चिम से उत्तर पूर्व की ओर स्थित है, वह प्रमुख जल विभाजक का कार्य करती है और यह राजस्थान के अपवाह तंत्र को मुख्य रूप से अरब सागरीय अपवाह तंत्र और बंगाल की खाड़ी के अपवाह तंत्र में वर्गीकृत करती है। यदि हम देखें कि राजस्थान के सभी जिलों में आंतरिक अपवाह की या अन्य मुख्य नदियाँ, सहायक नदियाँ प्रवाहित होती हैं, लेकिन चूरू और बीकानेर दो ऐसे ज़िले हैं जहाँ कोई भी नदी नहीं पाई जाती है। <clears throat> राजस्थान की जितनी भी नदियाँ हैं उन सबकी अलग-अलग विशेषताएँ हैं। इस चैप्टर में हम इन सभी नदियों के उद्गम, उनकी उत्पत्ति स्थल, उनकी सहायक नदियाँ और उनके अंतिम स्थल और उनसे संबंधित प्रमुख विशेषताओं के बारे में अध्ययन करेंगे। सबसे पहले हम राजस्थान के आंतरिक अपवाह प्रणाली के बारे में अध्ययन करेंगे। आंतरिक अपवाह तंत्र से तात्पर्य, जैसा कि आप सभी को पता है कि राजस्थान का पश्चिमी भूभाग आंतरिक अपवाह प्रणाली के अंतर्गत आता है और राजस्थान का लगभग 60 प्रतिशत भूभाग आंतरिक अपवाह क्षेत्र से संबंधित है। आंतरिक अपवाह प्रणाली से तात्पर्य है कि नदियाँ जो हैं किसी खुले सागर में, महासागर में न गिरकर किसी मरुस्थल में या फिर किसी झील में गिरकर समाप्त हो जाती हैं, उसे हम आंतरिक अपवाह प्रणाली कहते हैं। आप मानचित्र में देख सकते हैं कि राजस्थान का अरावली के पश्चिम में स्थित भूभाग आंतरिक अपवाह के अंतर्गत आता है। यहाँ की प्रमुख आंतरिक अपवाह प्रणाली वाली नदियाँ हैं घग्गर, कांतली, काकनी, साबी, बाणगंगा और भी बहुत सारी कई छोटी मोटी नदियाँ हैं जो आंतरिक अपवाह प्रणाली के अंतर्गत आती हैं। सबसे पहले हम घग्गर नदी के बारे में पढ़ेंगे। जैसा कि आप मानचित्र में लोकेशन देख रहे हैं कि घग्गर नदी जो है वो राजस्थान के उत्तरी भाग में प्रवाहित होने वाली नदी है, किंतु वर्तमान में यह विलुप्त नदी की श्रेणी में आती है। इसे मृत नदी भी कहते हैं। यह नदी हिमाचल प्रदेश में शिमला के पास कालका के निकट से निकलती है और हनुमानगढ़ में, राजस्थान में हनुमानगढ़ में भटनेर नामक स्थान पर ये मरुस्थल में विलीन हो जाती है। इस नदी को प्राचीन काल में पाकिस्तान में हकरा के नाम से जाना जाता था। इस नदी की कुल लंबाई चार सौ पैंसठ किलोमीटर है। वर्षा ऋतु में इस नदी में बाढ़ के भी हालात हो जाते हैं और गंगानगर में सूरतगढ़ तक बाढ़ के हालात जैसी स्थिति हो जाती है। घग्गर नदी के पाट या किनारे को नाली कहा जाता है। तो घग्गर नदी की लोकेशन आप मानचित्र में देख रहे हैं और ये आपके परीक्षा में मानचित्र में भरने के लिए आती है। दूसरी प्रमुख नदी है कांतली नदी। मानचित्र में आप लोकेशन में देख सकते हैं। कांतली नदी मैंने आपको आ, लोकेशन में दिखाई है। कांतली नदी जो है वो सीकर में खंडेला की पहाड़ियों से निकलती है और यह मुख्य रूप से सीकर और झुंझुनू जिलों में प्रवाहित होती है और चूरू में प्रवेश करते ही यह नवरंगपुरा गांव के निकट विलीन हो जाती है। यह नदी दक्षिण से उत्तर की ओर प्रवाहित होती है। इसके बहाव क्षेत्र को तोरावाटी कहा जाता है।
इसके बाद हम तीसरी नदी पढ़ेंगे, कांकने नदी। कांकने नदी की लोकेशन आप मानचित्र में देख सकते हैं। कांकनी नदी जो है जैसलमेर के निकट कोटरी गांव से निकलती है। यह जैसलमेर में बहने वाली आंतरिक प्रवाह की प्रमुख नदी है। यह जैसलमेर की तरफ से निकलकर उत्तर पश्चिम में बहती हुई भुज झील में गिर जाती है और विलीन हो जाती है। इसे स्थानीय भाषा में मसूरदी नदी के नाम से भी जाना जाता है। इसके बाद चौथी नदी है आपकी साबी नदी। जैसा कि आप मानचित्र में देख रहे हैं, साबी नदी जो है वो जयपुर में सेवर की पहाड़ियों से निकलती है और हरियाणा में पटौदी के पास विलीन हो जाती है। वर्षा ऋतु में यह अपनी विनाश लीला के लिए प्रसिद्ध है। इस नदी का पाट चौड़ा है और तेज बहाव से मृदा का कटाव भी अधिक होता है, इसलिए इस पर आज तक बांध का निर्माण नहीं हो पाया है। अगली नदी है बाणगंगा नदी। बाणगंगा जो नदी है आप मानचित्र में देख सकते हैं इस तरीके से। बाणगंगा जो है जयपुर में बैराट की पहाड़ियों से निकलने वाली नदी है। यह जयपुर, दौसा, भरतपुर जिलों में प्रवाहित होती है। भरतपुर में इसका पानी फतेहाबाद के निकट फैल जाता है और इसे हम रुंडित नदी भी कहते हैं। रामगढ़ के पास बांध बनाकर जयपुर जल जयपुर शहर को इस नदी से पानी उपलब्ध करवाया जा रहा है। इसके अलावा मेंधा, बांडी, रूपनगढ़ और भी कई छोटी-छोटी नदियां हैं जो आंतरिक अपवाह के अंतर्गत आती हैं, जैसा कि आप इनकी लोकेशन देख सकते हैं मानचित्र में। तो स्टूडेंट्स, यह राजस्थान की प्रमुख नदियां हैं जो आंतरिक अपवाह के अंतर्गत आती हैं। सभी नदियां बहुत ही प्रमुख नदियां हैं। इनके बारे में परीक्षा में ऑब्जेक्टिव टाइप के क्वेश्चन पूछे जाते हैं। साथ ही मानचित्र में इनकी लोकेशन भरने के लिए आती है और एग्ज़ाम में कई बार राजस्थान के आंतरिक अपवाह तंत्र के ऊपर शॉर्ट नोट भी पूछा जाता है। तो आप मानचित्र बनाते हुए राजस्थान के आंतरिक अपवाह तंत्र को आ, का वर्णन करेंगे। अगले लेक्चर में हम राजस्थान के अरब सागरीय मानसून, अरब सागरीय अपवाह तंत्र और बंगाल के खाड़ी के अपवाह तंत्र के बारे में अध्ययन करेंगे। Thank you.